आइए बच्चों, आज हम एक मज़ेदार चिट्ठी को पढ़ेंगे। पढ़ोगे? आओ, कौन सी चिट्ठी? जो चिड़िया ने एक मुख्यमंत्री को पत्र लिखा है। पाठ का नाम है बाल भारती पुस्तक के अंतर्गत पाठ पाँच। नाम है चिड़िया की पाती, अर्थात चिड़िया का पत्र। बच्चों, चिड़िया कहाँ रहती है? पेड़ों पर ना, घोंसला बनाकर रहती है ना। तो पेड़ों पर रहती है तो उसका बसेरा कहाँ पर हुआ? पेड़ पर हुआ, वृक्ष पर हुआ ना। तो चिड़िया ने इस पत्र में मुख्यमंत्री को जो पत्र लिखा है, उसमें अपनी परेशानियों को मुख्यमंत्री तक पहुंचाया है। समाज में आने वाली परेशानियों को मुख्यमंत्री तक पहुंचाया है। कैसे? पत्र के द्वारा। पत्र क्या होता है? जो हम अपने विचारों को आदान प्रदान करते हैं, लोगों को, लोगों तक अपने विचारों को पहुंचाना और उनके विचार हम हम तक पहुँचे तो किसका सहारा लेते हैं? पत्र का। पत्र कई प्रकार के लिखे जाते हैं, निमंत्रण पत्र, विवाह पत्र, जन्मदिन पत्र, संवेदना पत्र, आवेदन पत्र, शिकायत पत्र, लेकिन इन सभी को दो भागों में बांटा गया है। कौन से हैं वो दो भाग? यहाँ पर देखो, आपको दिख रहा होगा लिखा हुआ, अनौपचारिक पत्र और औपचारिक पत्र, इनफॉर्मल लेटर और फॉर्मल लेटर, है ना। जिन लोगों के साथ हमारा व्यक्तिगत संबंध होता है उनके साथ किया जाने वाला पत्राचार अनौपचारिक पत्रों की श्रेणी में आता है। और जिन लोगों के साथ हमारा कोई निजी परिचय नहीं, निजी परिचय नहीं होता, उनके साथ किया जाने वाला पत्राचार अनौपचारिक पत्र कहलाता है। अब पत्र लिखते समय हम अपने बड़ों के लिए कौन से शब्द का उपयोग करते हैं? देखो यहाँ पे पूज्य, पूज्य, परम पूज्य, मान्यवर, आदरणीय, उनको फिर हम अभिवादन कैसे करते हैं? सादर प्रणाम, सादर नमन, चरण स्पर्श, है ना। इस तरह से हम उन्हें संबोधित करते हैं और उनके प्रति अभिवादन शब्द का उपयोग करते हैं। समापन करने के लिए भी आज्ञाकारी, विनीत, प्यारा, प्यारी, इस तरह से। उसी प्रकार बच्चों अपने से छोटे के लिए जब हम पत्र लिखते हैं, ये सब बच्चों अनौपचारिक पत्र के अंतर्गत आ रहा है। प्रिय, प्रियवर, चिरंजीव, आयुष्मान, मेरे प्यारे भाई, मेरी प्यारी बहन, ढेर सारा आशीर्वाद, अभिवादन करते समय प्रसन्न रहो, खुश रहो। और समाचन, समापन सूचक के अंतर्गत तुम्हारा पिता, तुम्हारा भाई, तुम्हारी माता, है ना। इस तरह से हम शब्दों का उपयोग करते हैं। पत्र लिखते समय संबोधन, अभिवादन और अंत में जो समापन सूचक शब्द होता है उसका उपयोग इस प्रकार करते हैं। अगर हम अपने से बराबर वालों को पत्र लिख रहे हैं तो प्रिय मित्र, प्रिय सखी, सहेली, इस तरह से।
फिर नमस्कार या अंत में फिर आज तुम्हारी सहेली तुम्हारा मित्र। और अगर अपरिचित किसी को लिख रहे हैं तो प्रिय महोदय, महोदया, महाशय, महाशया, यह सब आ जाता है औपचारिक पत्र के अंतर्गत। और अब अपरिचित में ज़्यादातर हम किसे लिखते हैं? आ, किसी कार्यालय में, व्यवसाय में या फिर प्रार्थना पत्र लिखते समय हम इस शब्दों का उपयोग करते हैं। अब देखिए यहाँ पर जैसा कि पत्र दिया है, प्रधानाचार्य जी को हम पत्र लिख रहे हैं। यहाँ पर दीदी या बहन की शादी के लिए अवकाश के लिए हम उन्हें आवेदन पत्र लिख रहे हैं या निवेदन पत्र लिख रहे हैं कि हमें इतने दिन की छुट्टी चाहिए। दिख रहा है आप लोगों को? फिर उसके लिए विषय आ जाएगा, है ना, बहन की शादी के लिए अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र, फिर महोदय शब्द से संबोधित करेंगे, ठीक है। उसी प्रकार अगर हम और एक पत्र यहाँ पर आ जाएगा, अनौपचारिक पत्र जो है, सॉरी औपचारिक पत्र जो है उसके अंतर्गत विद्यालय के लिए प्रार्थना, विद्यालय के लिए प्रार्थना पत्र। जब कोई विद्यार्थी छुट्टी के लिए प्रार्थना पत्र लिखता है तो किस प्रकार उसका, देखो यहाँ पे प्रारूप आपके सामने है, सेवा में, फिर प्रधानाचार्य, फिर किस विद्यालय के प्रधानाचार्य हैं उनका पता, नाम, विषय, इस प्रकार से पत्र हम लिखते हैं। ये सारे पत्र किसके अंतर्गत आ गए बच्चों? औपचारिक पत्र के अंतर्गत। अनौपचारिक पत्र जब हम लिखते हैं बच्चों, पहले के समय जब हम पत्र लिखते थे तो अंतर्देशी का उपयोग करते थे, पोस्ट कार्ड का उपयोग करते थे, लिफाफे का उपयोग करते थे। देखिए आपके सामने अंतर्देशी दिख रहा है। अंतर्देशी पत्र अंत, कार्ड का उपयोग करके हम अपने रिश्तेदारों को, मित्रों को पत्र लिख के उनके हालचाल लेते थे और अपने हालचाल उन तक पहुंचाते थे, है ना। देखो यहाँ पर दिया है ना, लिफाफा दिया है। इसी प्रकार तो बच्चों जब भी हम, अब आज के युग में तो यह सब बंद हो गया है। आज के युग में आप देखो मोबाइल के द्वारा पत्र, अरे हाल चाल हम ले लेते हैं। पत्र के निम्नलिखित अंग, पत्र भेजने का स्थान, दिनांक, पता, संबोधन, अभिवादन, ये सब पत्र के अंग हैं। पत्र लिखते समय सरल भाषा होनी चाहिए, स्पष्ट होनी चाहिए, भेजने वाले का पता, दिनांक, इस प्रकार से हम पत्र लिखते हैं, ठीक है बच्चों। यहाँ पर लेखक ने प्रस्तुत पाठ में बच्चों, लेखक ने एक पक्षी के माध्यम से पर्यावरण बढ़ते हुए असंतुलन पर चिंता व्यक्त की है कि किस प्रकार, देखो चिड़िया ने जो मुख्यमंत्री को पत्र लिखा है उसमें बताया है, वातावरण में फैलते हुए शोरगुल के कारण मनुष्यों के साथ साथ पशु पक्षियों को भी तकलीफ होती है। पेड़ों की अंधाधुंध कटाई के कारण पक्षियों के घरौंदे उजड़ रहे हैं। जंगलों के कटने से पशुओं तथा पक्षियों की कुछ प्रजातियां विलुप्त हो रही हैं और पेड़ों की कटाई से वायु का शुद्धिकरण नहीं हो पा रहा है। जहरीली गैसें बहुत ज़्यादा वातावरण में प्रदूषित होते जा रही हैं। परिणामतः लोगों में तरह तरह के रोग उत्पन्न हो रहे हैं, जिसके लिए सरकार को एक ठोस कदम उठाने चाहिए। देखिए पेड़ के महत्व को यहाँ पर बताया गया। पेड़ हमारे जीवन के लिए बहुत ज़रूरी हैं, इसलिए लोगों को जागरूक करना चाहिए, अधिक से अधिक पेड़ लगाएं। शहरों में पेड़ नहीं होने के कारण वहाँ पर प्रदूषण बढ़ती जा रही है।
दिन पर दिन जो अंधाधुंध कटाई हो रही है, उसके कारण पृथ्वी का विनाश हो जाएगा बच्चों। अगर हम ध्यान नहीं देंगे, प्रकृति हमारी उजड़ती जा रही है, चारों तरफ की हरियाली कम होती जा रही है। पेड़ हमारे पृथ्वी पर हजारों वर्षों से चले आ रहे हैं और इनसे हमें क्या है बच्चों, फ़ायदा ही फ़ायदा, लाभ ही लाभ है, नुकसान कोई नहीं है। पेड़ प्रकृति का अनमोल उपहार है। पेड़ के कारण पृथ्वी हरी भरी होती है, खुशहाल रहती है, है ना। इस प्रकार से पेड़े के पेड़ और वृक्षों के महत्व को चिड़िया ने यहाँ पर बताया है या लेखक ने इस पाठ के द्वारा हम तक पहुँचाया है। खजूर का पेड़ देखो यहाँ पर बच्चों दिख रहा है, पीपल का पेड़, बांस अभी इसके पहले आपने देखा, अभी देखिए बांस का पेड़ आ जाएगा आपको, बाम्बू जिसे कहते हैं इंग्लिश में। इसी तरह औषधिपूर्ण जो पौधे हैं पवित्र, देखो तुलसी दिख रहा है ना, तुलसी, पुदीना, दालचीनी का पौधा। इस प्रकार से बच्चों हमारे वातावरण में जितने पेड़ पौधे हैं सब के एक एक भाग का हमारे लिए उपयोग है और एक एक भाग हमारे लिए उपयोगी हैं। तो वृक्ष हमारे लिए बहुत उपयोगी हैं बच्चों। इस पाठ में आप देखोगे कि चिड़िया को कई यातनाएं झेलनी पड़ी। एक पेड़ कटने के कारण उसके रिश्तेदार, उसके बच्चे मर गए, रिश्तेदार बिछड़ गए, उसका घोंसला उजड़ गया, उसे बहुत सारी तकलीफ़ों से गुजरना पड़ा। इसलिए उसने मुख्यमंत्री को पत्र लिखा। मुख्यमंत्री को ही पत्र क्यों? क्योंकि राज्य की देखरेख की जिम्मेदारी किस पर होती है? मुख्यमंत्री पर। जिस प्रकार हमारे घर में जो परिवार होता है उसका मुखिया कौन होता है? हमारा पिता, है ना, जो पूरे घर के परिवार की देखरेख करता है। तो हम सारी अपनी तकलीफ़ें किसे बताते हैं? माता पिता को। उसी प्रकार चिड़िया ने समाज की की व्यवस्था सुचारू रूप से अच्छे से चले, इसलिए उसने मुख्यमंत्री को पत्र लिखा और मुख्यमंत्री को या लेखक ने इस बात पर ध्यान केंद्रित किया है कि वृक्ष का हमारे पर्यावरण में या हमारे जीवन में कितना ज़्यादा महत्व है। इस प्रकार बच्चों आपको यह पाठ समझ में आया होगा कि यह पाठ जो है हमारे सामने पत्र के रूप में आया है। अगले वीडियो में या अगले पीरियड उसमें आपको मैं स्वाध्याय कार्य पूर्ण कराऊंगी और पाठ को आप लोग एक बार अवश्य पढ़ोगे। पाठ में जितने कठिन शब्द आएंगे उसे लिखोगे, शब्दार्थ मैं उसके अर्थ को आपको स्पष्ट करूंगी। तो आप लोगों को यह पाठ पूरी तरह समझ में आ गया होगा, चिड़िया की पाती। ठीक है बच्चों, अब मैं इससे संबंधित प्रश्न आपको पूछूंगी।